धर्मनगरी हरिद्वार में आयोजित हो रहे महाकुंभ 2021 मेले में नागा साधु संतों के अनोखे रूप देखने को मिल रहे हैं। हरिद्वार कुंभ मेले में इस बार जहां नागा साधु संत अपनी सालों की तपस्या, आराधना और तेज से लोगों को मंत्र मुग्ध कर रहे हैं, तो वहीं हरिद्वार में एक संत ऐसे भी हैं जिनकी कद काठी श्रद्धालुओं के लिए चर्चा और आकर्षण का केंद्र बनी हुई है। हम बात कर रहे हैं जूना अखाड़े के नागा सन्यासी स्वामी नारायणानंद की, जिनकी ऊंचाई मात्र 18 इंच है और वजन सिर्फ 18 किलो। कहा जा रहा है कि नागा सन्यासी स्वामी नारायण नंद दुनिया के सबसे छोटे नागा सन्यासी भी हैं। हरिद्वार में जिस श्रद्धालु की नजर स्वामी नारायण नंद पर पड़ती है, वो श्रद्धालु स्वामी नारायण नंद की ओर आकर्षित हो जाता है और उनका आशीर्वाद प्राप्त करता है। आपको बता दें कि स्वामी नारायण नंद 55 साल के हैं और वो मध्य प्रदेश के झांसी के रहने वाले हैं। Narayan Nand Giri महाराज जूना अखाड़े के नागा सन्यासी हैं और इनका जीवन कठिनाइयों से भरा रहा है। नागा सन्यासी बनने से पहले उनका नाम सत्यनारायण पाठक था और वो साल 2010 के कुंभ मेले में जूना अखाड़े में शामिल हुए थे। उसके बाद से ही नंदगिरी जूना अखाड़े का नागा सन्यासी हो गए। तब से आज तक सन्यासी परंपरा को बखूबी निभा रहे हैं।
रहने वाले तो है हम झांसी के, और झांसी का नाम तो है हमारा सत्यनारायण पाठक। तो सन 2009 में कुंभ का मेला इसी हरिद्वार में लगा था, तब हम नागा हो गए थे आकर के। तो हम गुरु जी के साथ में यहाँ पे अभी कुंभ मेला में आए, बलिया जिला रहता हूँ। उधर का यानी नागा बने को नाम है हमारा Narayan Nand Giri जी पावन भगवान। उम्र हमारी पचपन साल की है। तो जन्म हमारा झांसी का है।
नारायण नंदगिरी का कद छोटा होने के साथ ही उन्हें कानों से सुनाई भी नहीं देता है। इसी कारण उनकी सेवा उनके शिष्य राज्यपाल द्वारा की जाती है। नारायण नंदगिरी के शिष्य राज्यपाल का कहना है कि मेरे द्वारा नारायण नंदगिरी को नहलाया और पूजा पाठ में सहयोग किया जाता है। जो भी श्रद्धालु उनके दर्शन करने आते हैं उनको मेरे द्वारा मिलवाया जाता है। श्रद्धालु इनके दर्शन करके काफी खुश होते हैं और इनके साथ सेल्फी भी लेते हैं।
पचपन साल के हैं।
हाँ।
इनका वजन है अठारह किलो अठारह ग्राम है, अठारह इंच है।
हाँ। हाँ, कैसे करते
इनका सेवा करते हैं, नहाना धोलाना, सारे जगह कुंभ में घुमाना,
मानो तो देवता है, नहीं मानो तो
अच्छा।
हर एक कुंभ कुंभ में
पत्थर है।
हम्म।
दर्शन कराना लोगों को।
गंगा तो एक ही है,
हम्म।
सब दर्शन करते हैं, सबको अच्छा लगते हैं,
गंगा तो एक ही है, धार तो एक ही है।
हम्म।
सब सेल्फी लेते हैं, दर्शन करते हैं, माथा टेकते हैं, हर एक जगह जाते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
इनको तो सुनाई नहीं देता है, इनको पाँच छः साल हो गया सुनाई देते हुए।
हाँ।
पहले मशीन लगाते थे तो सुनाई दे रहा था, अब नहीं सुनाई देता है। खुश होते हैं, बहुत आनंद आता है भक्तों को। आशीर्वाद लेते हैं, आशीर्वाद ये भी देते हैं।
हरिद्वार कुंभ मेले में अलग अलग साधु संत देश दुनिया से आने वाले श्रद्धालुओं के मन को मोह रहे हैं, मगर कुंभ में ही आखिर क्यों ऐसे साधुओं के दर्शन होते हैं? इसको लेकर प्रखर जी महाराज का कहना है कि कुंभ मेला बारह वर्षों में लगता है। कुंभ में देश भर के अलग अलग प्रकार के साधु संत आते हैं, मगर अन्य समय में साधु संतों के प्रति लोगों में आकर्षण नहीं होता और जब कुंभ में श्रद्धालु इन साधुओं को देखते हैं तो उनके मन में आता है।
कुंभ एक बारह वर्ष का एक पारंपरिक मेला है। बारह वर्षों के अंदर में दुनिया भर के साधु संतो यहाँ पधारते हैं और अन्य समय में साधु संतों के प्रति बहुत ज़्यादा आकर्षण का विषय नहीं रहता है। आपके दृष्टिकोण वो जो आए हुए साधु महात्मा उन पर पड़ता है, चाहे वो कैसे भी साधु महात्मा है, किस रूप में है, तो नया कोई रूप दिखता है तो क्यूरिसिटी बनती है, भाई कैसे ये महात्मा है, इनका लाइफस्टाइल कैसे है, उसको हम जाने। कुंभ मेला ही ऐसे एक व्यवस्था है जहाँ इतने सारे साधु महात्मा को एक साथ देखने का अवसर मिलता है।
नारायण नंदगिरी महाराज के दर्शन कर श्रद्धालु भी काफी आनंदित हो रहे हैं। श्रद्धालुओं का कहना है कि 18 किलो और 18 इंच के नागा संन्यासी नारायण नंदगिरी हरिद्वार कुंभ में आए हैं, जो श्रद्धालुओं के लिए एक अलग ही आकर्षण का केंद्र बने हुए हैं। काफी संख्या में श्रद्धालु इनके दर्शन कर रहे हैं।
इनका वजन जो है अठारह किलो है और इनकी हाइट जो है अठारह इंच है और ये कुंभ मेले में आए हुए हैं और जो है आकर्षक का केंद्र बने हुए हैं कुंभ मेले में। लोग भाई इनके बार बार दर्शन कर रहे हैं, अच्छा लग रहा है ना बहुत। हाँ, हमने भी दर्शन करे हैं इनके, हमें भी अच्छा लगा बहुत। लेकिन क्या कहना, देख के बहुत अच्छा लगता है। हाँ, कुंभ मेले में अलग अलग रूप जो है, अलग अलग रूप है साधु संतों के और अलग अलग ही आकर्षक का केंद्र है सब।
धर्मनगरी हरिद्वार के कुंभ में नारायण नंदगिरी सबसे छोटे नागा सन्यासियों के रूप में विख्यात हो गए हैं। बड़ी संख्या में श्रद्धालु इनके दर्शन करने पहुंच रहे हैं। श्रद्धालुओं के लिए भी नारायण नंदगिरी एक आकर्षण का केंद्र है। श्रद्धालु इनके दर्शन कर इनके साथ सेल्फी भी ले रहे हैं, मगर एक वक्त वो भी था जब नारायण नंदगिरी को अपने छोटे कद के लिए लोगों के ताने सुनने पड़ते थे, मगर आज नारायण नंदगिरी भी काफी खुश हैं क्योंकि आज लोग उनके दर्शन करने को लालायित रहते हैं। पंजाब केसरी टीवी के लिए हरिद्वार से सतीश गुजराल की रिपोर्ट।